सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब मजे में होंगे। मैं आपकी नेहा मैम हिंदी की क्लास में आप सबका स्वागत करती हूँ। अच्छा बताओ मुझे, आप सबने अब तक कौन से व्यंजन सीखे हैं? यस, वेरी गुड, व्यंजन क टू श। तो पहले हम उन व्यंजनों का फिर से अभ्यास करेंगे और फिर एक नया व्यंजन सीखेंगे। तो आप सब तैयार हो? शुरू करें। क से कमल, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घर, अंग खाली, च से चरखा, छ से छतरी, ज से जलेबी, झ से झंडा, ञ खाली, ट से टमाटर, ठ से ठप्पा, ड से डमरू, ढ से ढोलक, अण। अण से कोई शब्द नहीं बनता, पर ये शब्द के बीच में या अंत में लगता है, जैसे कि प्रणाम। त से तलवार, थ से थर्मस, द से दवाई, ध से धनुष, न से नल, प से पेड़, फ से फल, ब से बतख, भ से भालू, म से मछली, य से यज्ञ, र से राखी, ल से लड़की, व से वन, श से शरबत, ष से षटकोण। वेरी गुड बच्चों, आप सबने तो व्यंजन बहुत अच्छे से बोले। अब हम एक नया व्यंजन सीखेंगे, वो है व्यंजन स। बोलो मेरे साथ, व्यंजन स।
ये है व्यंजन स। व्यंजन स। स से सूर्य। सूर्य मतलब सन। स से संदूक। संदूक मतलब लकड़े का बड़ा बॉक्स। स से सांप। सांप मतलब स्नेक। स से सड़क। सड़क मतलब रोड। स से साबुन। साबुन मतलब सोप। स से सपेरा, जो सांप को पकड़ता है। स से सरौता, जो सुपारी काटने के लिए यूज होता है। स से संत। स से सीढ़ी। सीढ़ी मतलब लैडर। स से सीटी। सीटी मतलब विसल। चलो बच्चों, तो अब देखते हैं आपकी प्रैक्टिस वर्कशीट। बच्चों, ये है आपकी प्रैक्टिस वर्कशीट। इस वर्कशीट में आपको व्यंजन पहचान कर चित्र में रंग भरना है। तो बताओ मुझे, वर्कशीट में कौन सा चित्र दिया है? यस, स से सूर्य। तो सूर्य में आपको येलो या ऑरेंज रंग भरना है। ये वर्कशीट आप अपनी हिंदी वर्कबुक के पेज नंबर 57 पे कर सकते हो। बच्चों, वर्कशीट अच्छे से कंप्लीट करना, ओके? आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे। Bye bye.